Manisha foodkitchen में आप सबका स्वागत है। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में लाइक और बेल आइकन का बटन भी जरूर दबाएँ। आज बनाए है Nimbu ka khatta meetha Achar। बहुत ही खाना खाने में टेस्टी लगता है और बहुत ही हाजमे वाला होता है। इसको बनाने के लिए यहाँ पे मैंने नींबू लिए हैं। ये नींबू मेरे पेड़ के हैं। सबसे पहले नींबुओं को धोकर उनको अच्छे से उनको पोंछ लेंगे, इन पे पानी नहीं रहना चाहिए। उसके बाद इनको मैं चार टुकड़ों में काट रही हूँ। सारे नींबू को ऐसे ही काट लेंगे। इनकी अगर डंडियाँ हैं तो उनको डंडियों को अलग कर लें। ऐसे सारे नींबुओं को काट लेंगे। अगर बड़े नींबू हैं तो आप उस, उसके आठ टुकड़े भी कर सकते हैं, या मैं चार टुकड़ों में काट रही हूँ। इन सब नींबुओं को अलग बर्तन में रख लेंगे। अचार बनाने के लिए जो मसाले लिया है, यहाँ पे काली मिर्च है, अजवाइन है, काला नमक है, सफ़ेद नमक है और चीनी है। सबसे पहले चीनी डाल देंगे हम। यहाँ मैं चीनी की डाल रही हूँ, आठ दस चम्मच डाल रही हूँ, टेबल स्पून है ये। इसके बाद हम डालेंगे अजवाइन। यहाँ मैं दो चम्मच डाल रही हूँ, दो टेबल स्पून अजवाइन। अब डालेंगे आधा चम्मच काला नमक पाउडर और फिर आधा चम्मच डालेंगे सफ़ेद नमक और दो चम्मच डालेंगे काली मिर्च मोटी कुटी हुई। इन सबको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। नींबू के साथ अच्छी तरह मिक्स कर लें मसालों को और चीनी को। मसाले और चीनी अच्छी तरह मिक्स हो चुकी हैं। अब इनको हम एक सूखे साफ जार में भर लेंगे। कुछ टाइम के बाद हमारा Nimbu Ka Achar पानी छोड़ेगा, चीनी अपना पानी छोड़ देगी, नमक। इसको अभी मैं बंद करके रख रही हूँ। इसको रोज़ धूप में दिखाएँगे, रोज़ धूप दिखाएँ, जिससे चार पाँच दिन में ये तैयार हो जाएगा और खाने के लायक हो जाएगा हमारा अचार नींबू का। आप देख रहे हैं मैं रोज़ धूप रख रही हूँ। अचार हमारा थोड़ा थोड़ा बनना शुरू हो गया है, थोड़ा थोड़ा काला हो गया है।